नमस्कार मित्रों, जय गौ माता। स्वागत है Go Bharat पर और मैं आपका साथी भवानी सिंह। आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे, मैं भी अच्छा हूँ। मित्रों, आज का वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है और कुछ बेसिक चीज़ों को लेकर है। जैसे आप gopalan करते हैं तो काफ़ी मित्र जो gopalan के क्षेत्र में आना चाहते हैं और उनके आसपास अच्छा मार्केट है शहर के आसपास, और उनको लगता है कि भाई हम उससे पैसा कमा सकते हैं, तो वो gopalan के क्षेत्र में आते हैं। लेकिन ज़्यादातर क्या होता है कि मुझे एक बड़ा जो बेसिक रीज़न लगा है, और भी काफ़ी रीज़न है उनके बारे में अलग-अलग वीडियो में बात करता रहता हूँ, लेकिन एक भी बेसिक रीज़न ये है कि ज़्यादातर क्या होता है, पैसा तो लगा देते हैं लेकिन काम करना नहीं जानते। तो मुझे जो इससे अनुभव हुआ, मेरा जो एक्सपीरियंस था, वो मैं आपके साथ में आज शेयर करना चाहता हूँ। एक समस्या आती है, आ, ये हमारे हिंदुस्तान में इवन gopalan के क्षेत्र में भी नहीं, हर किसी क्षेत्र में देखें ना तो आजकल ये समस्या है कि जो स्पेशली पढ़े लिखे लोग हैं उनको लगता है कि भाई हमने ग्रेजुएशन कर ली है और हम तो बहुत मतलब एक अफसर हो गए या इस टाइप की उनके एक मेंटली आ जाती है भावना। तो हमारे यहाँ पर क्या हर कोई वाइट कॉलर जॉब ढूंढता है, मतलब हम उनको लगता है कि भाई हम ऑफिस में बैठे और नौ से पाँच काम करें और पैसा भी हमें मिल जाए इस टाइप का। लेकिन जो जिन काम को नीचा समझा जाता है हमारे ये मेंटलिटी में, हालांकि नीचे है नहीं, काम कोई छोटा बड़ा नहीं होता मेरे हिसाब से, और आप भी मेरे हिसाब से काफ़ी लोग सहमत होंगे इससे। लेकिन कई बार क्या होता है कि भाई अब gopalan कर रहे हैं आप, जैसे एग्जांपल ले लो, gopalan कर रहे हैं तो भाई आप गायें गोबर भी करेगी, पेशाब भी करेगी, सफाई भी करनी पड़ेगी, आपको गोबर अपने हाथों से भी उठाना होगा। तो अब अब इसमें क्या करते हैं कि हम ज़्यादातर लेबर पे डिपेंड रहना रहते हैं और रहना चाहते हैं। अगर आपके पास अच्छा खासा पैसा है, आप बहुत सारा इन्वेस्ट करते हैं, वो अलग चीज़ है, वो अलग विषय है, आप कोई बात नहीं लेबर पे डिपेंड रहे आप, वो ठीक है, आपका पैसा लगाते रहे और चलते रहे। लेकिन एक जो आम पढ़ा लिखा व्यक्ति है, आम किसान है, वो चाहता है कि भाई रोज़ के पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार रुपये में कमा लूँ gopalan से, और मेरे पास अच्छा मार्केट है, मेरा शहर में दूध जा रहा है। तो वो फिर क्या करते हैं कि आप अगर नौ दस गायों से स्टार्ट करते हो या पंद्रह गायों से स्टार्ट करते हो तो मित्रों अब इसमें क्या आपको लेबर की भी ज़रूरत पड़ती है। तो आप क्या है कि लेबर लेके आते हो, और इसमें क्या होता है कि लेबर हमारे यहाँ पे, मैं अपनी बताता हूँ, मेरे अपने क्षेत्र में जैसे ये जो गवर्नमेंट की स्कीम है नरेगा, वो अच्छे ये जो मनरेगा महात्मा गांधी राष्ट्रीय रोजगार गारंटी कानून है, उसकी वजह से क्या है कि हमारे इधर के ज़्यादातर लोग हैं ना आलसी और कामचोर प्रवृत्ति के हो गए। मतलब उनको सारे दिन आप बिठा दो, ताश ठोकते रहेंगे, कोई मतलब नहीं है। लेकिन अगर उनको कहो कि भाई एक गड्ढा खोदना है, दो फीट गहरा या चार फीट गहरा है, तो वो काम करने को तैयार ही नहीं रहते। और या ज़्यादातर कई पढ़े लिखे हैं तो उनको वो कई जैसे कॉन्ट्रैक्ट बेस वाली जो नौकरियाँ होती है प्राइवेट सेक्टर में, तो वो क्या है कि करने को तैयार रहते हैं सात आठ हज़ार रुपये में, दस हज़ार रुपये ज़्यादा से ज़्यादा वो उसमें रगड़े जाते हैं। लेकिन अगर उनको आज गौशालाओं में, हमारे इधर जैसे गाँव की गौशाला भी है, इवन मैं भी पंद्रह हज़ार रुपये देता था, आ, और लेकिन काम करने के लिए लोग नहीं मिल रहे हैं। अब आप कहेंगे भाई काम करने के लिए तो काफ़ी हमारे इधर तो पॉपुलेशन हमारे देश में बहुत है और बेरोज़गारी भी काफ़ी है, लेकिन लोगों की भावना ही नहीं है वो, और नहीं भाई ये तो हमारे स्टैंडर्ड से नीचा काम है। इवन मैं अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ, जब मैंने gaupalan किया और कुछ वीडियो आप मेरे आप देखेंगे तो गोबर वगैरह के इस टाइप के काम करते हुए भी काफ़ी होंगे। तो इवन मेरे <laughs> तो मित्र भी और रिश्तेदार भी है, तो वो बोले यार आप ऐसा काम करते हो अच्छा नहीं लगता। भाई अच्छा लगे क्या भाई, हम कोई चोरी तो कर नहीं रहे या कोई गलत काम ऐसा तो नहीं कर रहे कि भाई वो वीडियो आज से पचास साल बाद अगर हमारे बेटे पोते भी देखे तो वो ऐसा शर्म महसूस करे, तो ऐसा तो वो है नहीं भाई, हम ऐसा कोई गलत काम नहीं कर रहे कि आने वाली पीढ़ी भी हमारे जो वीडियो देखे कि भाई हमारे पूर्वज ऐसा ये गलत काम करते थे तो उन्हें शर्म नहीं आई, तो ऐसा तो हम कर नहीं रहे। तो मतलब ये हमारी एक सोच है, क्योंकि मैं मित्रों एक टूर गाइड हूँ तो ज़्यादा तर मैं जर्मन टूरिस्ट को घुमाता हूँ, तो यही जो यूरोपियन कंट्रीज़ के है लोग हैं उनमें ये मेंटेलिटी नहीं है। वो चपरासी को भी उतना ही सम्मान देते जितना कि कोई अफसर को देंगे, मतलब काम काम है, कोई वो ऐसा नहीं है। तो ये बात है, वापस मैं आता हूँ मुद्दे पे, काफ़ी लंबा हो जाएगा वैसे तो वीडियो। तो ये बात ये है कि मैं पंद्रह हज़ार मैं खुद देता था, इवन हमारे गांव की गौशाला उसमें भी देते हैं, और पंद्रह हज़ार मतलब एक कपल का आ, देता था। तो अब उसको रहने के लिए जगह भी प्रोवाइड कर रहा हूँ और दिन का दो लीटर दूध भी दे रहा हूँ, और उसके बावजूद अगर जैसे कोई उसको आ, कोई काम, क्योंकि गौशाला का जॉब ऐसा है मित्रों कि आपको twenty four by seven available होना चाहिए। अब ऐसा तो नहीं है पाँच बजे काम निपटा और आप मतलब ड्यूटी ऑफ, और रात को जैसे कोई गाय भी आई तो आपको उसको ध्यान रखना पड़ता है, जहर गिरी कि नहीं गिरी, मतलब कई काम होते हैं बहुत, मतलब आपको हर समय अलर्ट रहना पड़ता है। तो लेकिन उस समय क्या मैं इतना ध्यान नहीं दे पाता था कि मैं अपने टूर पे रहता था। तो बीच बीच में क्या हुआ कि एक गाय भी आई थी रात में, तो वो अपने मस्ती से सो रहा था, गाय भी आई तो मेरे जो मदर है उन्होंने मतलब ध्यान दे के जो बच्चा को आगे रखना भी आई और गर्म पानी से गाय को वापस धोना करना रात को। तो यार हम पंद्रह हज़ार दे रहे हैं, फिर वो और गायों के लिए ही उसको लेकर आए, फिर हम वो मतलब रात में ऐसा भी नहीं है कि बहुत दूर वो हमारे ही कंपाउंड में रह रहा है और वो हाथ भी नहीं लगाना चाह रहा था, इसका क्या मतलब हुआ। और दूसरी बात, दो लीटर दूध में पर डे मियाँ बीबी दोनों अकेले, तो उसमें भी मतलब मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, काफ़ी ये होता है। उनके भी बोले कि हमें कम पड़ रहा है, कम पड़ रहा है तो यार दो लीटर दूध दो जनों के बीच में यार कितना आदमी का शोषण करना चाहोगे आप लोग। मतलब उन्हें ये लग जाता है कि भाई कई बार क्या होता है ना, काम करने वाला दूसरा नहीं होता, आपको उनको लग, लगता है लेबर को कि भाई ये बंदा दूध निकालना नहीं जानता है तो वो क्या फिर नाटक करते हैं और हमारी तनख्वाह बढ़ाओ इस टाइप पे करते हैं। क्योंकि मेरे एक मित्र है महाराष्ट्र से, उनके साथ भी ऐसा हुआ, उन्होंने भी अपना अपना एक्सपीरियंस मुझे बताया कि यार लेबर बोले कि आप तनख्वाह बढ़ाओ, मैं पंद्रह हज़ार रुपये दे रहा था कपल के, प्लस वही रहना और प्लस दूध दे रहा था और जो भी साग सब्जी वहाँ उनके फार्म हाउस पे होती थी तो वो तो वो फ्री होती थी, उसमें वो कोई वो नहीं था। तो उसके बावजूद भी वो था, तो उनको फिर क्या हुआ कि वो दूध निकालना नहीं जानते, तो फिर उनको क्या है कि बाद में उनको अपना वो फार्म भी मतलब जो गायें हैं उन्होंने बेचनी पड़ी। और फिर वो बता रहे थे कि जो था वो कपल, तो वो कहीं जाके वो आठ हज़ार में दोनों ही वो नौकरी कर रहे हैं। तो ये होता है। तो मित्रों सबसे पहले आप ये ध्यान रखें कि आप बेसिक चीज़ें आपको खुद को आनी चाहिए। इन केस अगर आपकी लेबर छोड़ के भाग जाए अभी दिन में जैसे सपोज, और आपको दूध निकालना नहीं आता तो शाम को आप किसकी आ, मतलब जी हुजूरी करेंगे, किसको लेकर आएंगे, इस चीज़ को सोचें। तो आपका बड़ा फार्म है, बहुत पैसे है, वो अलग बात है, आप एक नहीं एक की जगह पांच आदमी रख सकते हो, लेकिन आप अपनी आ, कमाई के लिए कर रहे हैं तो हमेशा लेबर के ऊपर डिपेंडेंट नहीं रहे। मेरे कहने का मतलब ये है, क्योंकि लेबर को ज़्यादातर को अच्छे लोग हैं तो ठीक है, अच्छी बात है, आपकी अंडरस्टैंडिंग है और आप वो है तो ठीक है, लेकिन ज़्यादातर उनको कोई मतलब नहीं होता है कि आप नफ़े में हो या नुकसान में हो और आपकी गाय मर रही है या सही है कि नहीं। क्योंकि हमें ये भी ध्यान है, चारा डालना और गोबर डाल दिया और उस दूध निकाल दिया, यही gaupalan नहीं होता। क्योंकि उसके अलावा आपके जो बंदा है और आप वहाँ नहीं हो, सपोज आपके फार्म पे और आपका बंदा है, तो उसको ये भी ध्यान रखना चाहिए कौन सी गाय चारा नहीं खा रही है, नहीं खा रही है तो क्यों नहीं खा रही है, आज उसको क्या हुआ, कहीं डॉक्टर की ज़रूरत तो नहीं है। बहुत सारे कारण मतलब ध्यान रखना बहुत ज़रूरी होता है। तो वो काम जो ज़्यादातर मैंने देखा लेबर उसमें इस मामले में करते ही नहीं है। तो आप मतलब यूँ है कि मेरे हिसाब से कि अगर आपको ऐसा वक्त आए तो हम खुद भी मतलब प्रिपेयर रहना ज़रूरी है, आपको हर काम आना चाहिए, तभी gaupalan के क्षेत्र में उतरे। तो इससे क्या होगा, आपको कोई इमरजेंसी सिचुएशन आएगी नहीं। नहीं तो अगर छोड़ के अभी भग जाए और शाम को दूध निकालना हो तो आपके सामने तो अब धर्म संकट हो गया, इमरजेंसी सिचुएशन आ गई, अब आप किसको लेकर आओगे दूध निकालने के लिए। तो मित्रों अगर आप gaupalan कर रहे हैं और आपके यहाँ पे भी ऐसी समस्या आ रही है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, अपना एक्सपीरियंस शेयर कीजिए और अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और चैनल को सपोर्ट करना भी नहीं भूलें, सब्सक्राइब करें नए व्यूअर्स है। धन्यवाद मित्रों, जय गौ माता।